ये राज्य की नारी अस्मिता से जुड़ा हुआ प्रश्न। उस सूट में कोई आदमी तो आ रहा होगा या हवा आ रही थी कोई? वीआईपी नाम की कोई हवा थी, रूह थी कोई? सीबीआई की जांच हाई कोर्ट के सिटिंग जज की निगरानी में
अंकिता भंडारी के परिवार के लिए आप लोगों ने क्या किया?
कि जो पिटिशनर है, जो ये कह रहा है, उसके ऊपर ही एसआईटी ने आरोप लगा दिए। मैं चार्ज कर रहा हूं कि एसआईटी की जो जांच है, ये एसआईटी की जांच।
आज मैं मौजूद हूं उत्तराखंड की राजधानी देहरादून में और मेरे साथ अंकिता भंडारी के प्रकरण पर बातचीत करने के लिए मौजूद हैं कांग्रेस के उपाध्यक्ष सूर्यकांत धस्माना जी। धस्माना जी, अंकिता भंडारी का मामला आपके संज्ञान में रहा, आपके दल ने क्या किया?
देखिए, ये अंकिता भंडारी का जो मामला है, पूरे राज्य की नारी अस्मिता से जुड़ा हुआ मामला है। एक 19 वर्ष की बालिका उस रिसोर्ट में वो नौकरी करती है और उस रिसोर्ट में नौकरी करते हुए उसके ऊपर ये दबाव बनाया जाता है कि वो अपने काम के अलावा एक्स्ट्रा सर्विसेज जो पूरी तरह से डिफाइंड है कि वो उससे अनैतिक कार्य करवाना चाहते थे।
किसके लिए? कोई नाम ऐसा प्रकाश में आया?
वही नाम तो सबसे बड़ी गले की फांस बना हुआ है सरकार का। अगर वो नाम सामने आ जाता तो ये इतना बड़ा मामला ही ना बनता। लेकिन वो वीआईपी कौन है इसको बताने में जो संकोच, चाहे एसआईटी हो, चाहे सरकार हो, चाहे पुलिस हो, चाहे राजस्व पुलिस रही हो, चाहे प्रशासनिक अमला हो, पूरे उत्तराखंड के अंदर कांग्रेस के लोगों ने पुतला दहन किया, पूरे कांग्रेस के अंदर लोगों ने प्रदर्शन किए, जिलों में प्रदर्शन किए, ब्लॉक्स में प्रदर्शन किए, लगातार जारी है। 21 तारीख को भी हम लोग सचिवालय कूच कर रहे हैं। हमने जो अपनी भारत जोड़ो यात्रा का एक पखवाड़ा पूरा तय किया है, उसमें 19 तारीख नवंबर जो श्रीमती इंदिरा गांधी जी का जन्म दिवस है, हमने उसको समर्पित किया है अंकिता भंडारी को। अब लोकतंत्र में तो यही कर सकते हैं ना। धर्म।
अंकिता भंडारी के परिवार के लिए भले ही वो राजनीतिक दल में यदि हम ना जाएं, एक नारी अस्मिता की बात आप कर रहे हैं, अंकिता भंडारी के परिवार के लिए आप लोगों ने क्या किया?
अंकिता भंडारी के साथ जब ये घटना घटी, बाकायदा उनके घर गए, उनके माता पिता से मिले। हमने ये ऑफर किया कि जो भी सहायता हमसे हो सकती है उस सहायता में हम लोग खड़े हैं। हम इसको राजनीतिक कांग्रेस बनाम भाजपा का मुद्दा नहीं बनाना चाहते थे। ये राज्य की नारी अस्मिता से जुड़ा हुआ प्रश्न है। मैं बार बार इसको कह रहा हूं आपको। वीआईपी कौन है? अब एसआईटी की जांच, ये बिल्कुल फर्जी जांच है। मैं चार्ज कर रहा हूं कि एसआईटी की जो जांच है, ये एसआईटी की जांच अगर आप पढ़ेंगे तो आपकी आंखें खुली रह जाएंगी। एसआईटी भी बचाने की कोशिश कर रही है और ये चाहते नहीं है कि वो वीआईपी का नाम आवे। उस वीआईपी का नाम क्यों नहीं आना चाहता?
तो वीआईपी का
मतलब वीआईपी सूट का नाम दे रहे हैं आप, उस सूट में कोई आदमी तो आ रहा होगा या हवा आ रही थी कोई? वीआईपी नाम की कोई हवा थी, रूह थी कोई? कौन आ रहा था? अगर वीआईपी सूट भी था, आप कह रहे हो, एसआईटी कह रही है वीआईपी सूट, वीआईपी सूट कोई नहीं था वहां पे। प्रेसिडेंशियल सूट को साहब कहते हैं, वीआईपी सूट कह रहे थे। उस प्रेसिडेंशियल सूट में या वीआईपी सूट में कौन व्यक्ति आ रहा था, उसका नाम क्यों नहीं बताना चाहती एसआईटी? उसका खुलासा क्यों नहीं करना चाहती? आप केवल कोर्ट को गुमराह करने के लिए ये कोर्ट में दलील देंगे कि उसमें प्रेसिडेंशियल सूट के नाम से जो भी व्यक्ति आता था उसको वीआईपी कहते थे। तो चलिए मान लिया उसको वीआईपी कहते थे, लेकिन वो कौन व्यक्ति है?
वो कौन व्यक्ति है, उसके बारे में क्यों नहीं एसआईटी खुलासा कर रही है? ये सब लीपापोती हो रही है, ये सब बचाने की कोशिश हो रही है। मैं कहता हूं सीबीआई की जांच हाई कोर्ट के सिटिंग जज की निगरानी में होनी चाहिए, तब जाकर के मामला खुलेगा। अब
अच्छा, इस मामले में जो वीआईपी है, आप वीआईपी की बात करते हैं, पूरी उत्तराखंड की जनता वीआईपी की बात करती है, अंकिता भंडारी का परिवार वीआईपी की बात करता है और एसआईटी मान लिया इस प्रकार का जवाब देती है, तो आप नैतिक एक जिम्मेदार पदों पर बैठे हुए लोग हैं और आप खुद का, आपका अपना ताल्लुक पौड़ी गढ़वाल जिले से है, आप वीआईपी का नाम सामने लाने के लिए आप क्या कर रहे हैं?
22 वर्ष हमारे राज्य को बने हुए हो गए, ये राज्य क्या इसीलिए बनाया था हमने? हमें जो भी करना पड़ेगा, जिस भी स्तर पर आंदोलन करना पड़ेगा, हम अपने स्तर पे भी और राज्य की जनता को साथ लेकर के भी उस वीआईपी का नाम का खुलासा हो, इसके लिए अंतिम सांस तक लड़ेंगे। एसआईटी, मैं इसको बिल्कुल खारिज करता हूं, जो एसआईटी की ये स्टेटस रिपोर्ट हाई कोर्ट में सबमिट हुई है, ये बिल्कुल गुमराह करने वाली है। एक्स्ट्रा सर्विसेज देने के लिए और खुलेआम अंकिता जिस प्रकार की बात कर रही है, निश्चित तौर पे उस रिसोर्ट में तमाम तरह के अनैतिक काम होते थे जिसके मामले में, जिसके बारे में अंकिता को मालूम था, और वो जब मना उसने कर दिया कि मैं किसी इस प्रकार के अनैतिक कार्य में संलिप्त नहीं होंगी, तो उसके कारण भी और जो राज वो जानती थी उसके कारण भी।
अच्छा, इस मामले में जो रात के तीन बजे वहाँ बुलडोजर चलाया जाता है और स्थानीय जनप्रतिनिधि रेणु बिष्ट वहाँ मौजूद रहती हैं, इस बारे में आपका क्या कहना है?
साहब, इससे ज़्यादा हास्यास्पद और इससे ज़्यादा लोगों की आंखों में धूल झोंकने का काम कोई हो सकता है? ये तो काम जिला प्रशासन ही करता है। तो कौन, किसने वो आदेश दिया और जिनका नाम आ रहा है, जो विधायक हैं, उनका नाम आने के बाद क्या कोई कार्रवाई हुई? क्या किसी ने संज्ञान लिया इस बात का? और ये बात तो छोड़ दीजिए, पीएसी और पुलिस की मौजूदगी में डेढ़ महीने बाद फैक्ट्री में आग लगा दी जाती है। वो कैसे हो गया? किसने आग लगा दी वो?
ये भी सामने आ रहा है कि जो मुख्य आरोपी है पुलकित आर्य, उसकी पत्नी वहाँ गई थी, उसके बाद वहाँ आग लगती है।
मैं आपसे पूछ तो रहा हूं, ये तो जवाब पीएसी को देना चाहिए, ये जवाब तो पुलिस को देना चाहिए कि किसने आग लगाई वो। क्या किसी पीएसी वाले ने लगाई, क्या किसी पुलिस वाले ने लगाई, या किसी को एक्सेस दिया गया वहां कि जाकर के आग लगा दो? जहां जहां सबूत थे वहां वहां सबूतों को नष्ट करने के लिए पूरी छूट दी गई, आज भी दी जा रही है।
अच्छा, अंकिता भंडारी मामले के मुख्य आरोपी पुलकित आर्य के पिता Vinod Arya, जो कि प्रदेश सरकार के पूर्व मंत्री रहे हैं, और उन्होंने कहा कि मेरा लड़का सीधा साधा था, संज्ञान में आया आपके?
बिल्कुल आया। मैं तो आपसे कह रहा हूं कि उन्होंने तो ये कहा कि मेरा लड़का निर्दोष है, मेरा लड़का बहुत सीधा है, मेरा लड़का बड़ा भोला है, मासूम है। ये सारी बातें तो उन्होंने कही। कितनी सड़ी गली मानसिकता इनकी है, महिलाओं के प्रति कैसी सोच ये लोग रखते हैं। पूरे राज्य के अंदर विरोध प्रदर्शनों के बाद भी पूरे राज्य में इतने बड़े-बड़े लोगों ने कैंडल मार्च निकाले, लोगों ने प्रदर्शन किया, लोग एग्रेसिव हुए, उसके बाद भी अगर हम लोग उस वीआईपी का नाम नहीं ढूंढ पा रहे हैं और एसआईटी भी साफ जो उसका स्टेटस रिपोर्ट कोई समझदार व्यक्ति पढ़ लेगा, जिसे एबीसीडी आती होगी कानून की, तो समझ आ रहा है कि कोशिश की जा रही है साफ साफ बचाने की।
आप वीआईपी का नाम सामने सामने आए और अंकिता भंडारी के परिवार को न्याय मिले। आप उत्तराखंड के निवासी हैं, खुद पौड़ी गढ़वाल जनपद के रहने वाले हैं, पौड़ी गढ़वाल की ही रहने वाली अंकिता भंडारी है और उत्तराखंड की देवभूमि पर एक लड़की के साथ इस तरह से कृत्य होना, और आप क्या करने वाले हैं, फ्यूचर की आपकी प्लानिंग क्या है?
हमने कहा कि हम कोई भी किसी भी तरह का प्रयास नहीं छोड़ेंगे। हर वो काम जो लोकतंत्र में परमिसिबल है, जिसकी हमको परमिशन है, हम वो हर काम करेंगे। कोर्ट की शरण में हम लोग हैं, कोर्ट में भी लोग गए हैं। अब आप ये लगाइए ना कि जो पिटिशनर है, जो ये कह रहा है, उसके ऊपर ही एसआईटी ने आरोप लगा दिए। ये एसआईटी तो बचाने का काम कर रही है। एसआईटी में बिल्कुल खारिज कर रहा हूँ और ये पैराग्राफ पढ़ करके तो मेरी आत्मा काँप रही है, मतलब हमारी रूह काँप रही है ये ये पैराग्राफ पढ़ के, जिसमें वो वीआईपी होने का जिक्र कह रहे हैं साहब, वीआईपी तो प्रेसिडेंशियल शूट को बोलते थे, लेकिन जो अंकिता ने कहा है कि किसी को एक्स्ट्रा सर्विसेज, वो किसी को कौन है, वो वीआईपी था, एलआईपी था, वीवीआईपी था, हमें इससे मतलब नहीं है कौन वो व्यक्ति है।
ऐसा तो नहीं कि अंकिता भंडारी का परिवार न्याय के इस सफ़र में कभी अकेला रह जाए?
कभी अकेला नहीं रहेगा, हम अंतिम सांस तक उनके साथ रहेंगे, हर तरह से रहेंगे, हर तरह से रहेंगे, उनको जिस प्रकार की आवश्यकता होगी। और बहुत सारे लोग हैं जो उनके साथ खड़े हैं और पूरा राज्य उनके साथ खड़ा है।
इस देवभूमि पर शायद ही किसी व्यक्ति ने बुरे ख्यालों में भी कल्पना की हो कि एक 19 साल की लड़की के साथ एक दिन इस तरह का वाक्या पेश आएगा। उत्तराखंड की जनता और अंकिता भंडारी का परिवार और प्रत्येक व्यक्ति यह लगातार मांग करता है कि अंकिता भंडारी के मामले में बहुत जल्द न्याय होना चाहिए और वह न्याय कुछ ऐसा हो कि फिर कोई पुलकित आर्य फिर किसी अंकिता भंडारी के साथ इस तरह का कृत्य करने की कोशिश ना कर सके। दोस्तों, इस पूरे प्रकरण पर आपकी क्या राय है? कमेंट बॉक्स में आप भी अपनी राय जरूर दीजिए।